Google हमारी memory को रिप्लेस क्यों नहीं कर रहा? Harvard की एक study थी जो कि उन्होंने Google के ऊपर करी थी और वो study ये सजेस्ट करती थी कि ये जो technology है वो हमें प्रिवेंट करती है लर्निंग के लिए। घबराएं मत, इसकी फैक्ट्स को जानने के लिए हम थोड़ा सा क्लोजर लुक लेते हैं और इस study में देखते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। तो चले आए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, this is Safiullah Wasiullah with you. दोस्तों, Harvard और Columbia वालों ने एक study करी जिसमें उन्होंने ये प्रूव किया कि technology जो है वो हमारी memory को इरोड कर रही है। अब जब ये study आई तो जितने भी educators थे और जो technophobes थे उन्होंने जो है वो pontificate करना शुरू कर दिया कि भाई इस तरह तो हमारे brain का क्या होगा फ्यूचर में, technology तो हमें बर्बाद कर देगी। लेकिन घबराए मत, हम इस पे क्लोजर लुक देखेंगे और देखेंगे कि इस study में क्या है। इस study का जो सबसे पहला पॉइंट है वो है लिमिटेशंस का। हमने इस Harvard की study की लिमिटेशंस को देखना है ताकि हम ये देख सकें कि किस लेवल तक जो है ये study हम एक्सेप्ट कर सकते हैं या नहीं। तो इसका जो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ लिमिटेशन से मुतालिक, उसमें सबसे बड़ी लिमिटेशन क्या थी, वो ये थी कि इस study में उन चीज़ों को देखा गया जिसे हम कहते हैं ट्रिविया। ट्रिविया के मतलब ये है कि जो अनइम्पॉर्टेंट चीज़ें थीं, यानी कि लोग वो चीज़ें Google के ऊपर जो देखते हैं जिनको ये पता होता है कि यार हम जब चाहेंगे दोबारा Google को खोलेंगे और ये चीज़ें देख लेंगे, और वो उनके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती, वो चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान भूल जाता है और रिमेंबर नहीं रख पाता। उसकी वजह यह है कि उनको ये सेटिस्फेक्शन होती है कि जब चाहेंगे Google खोलेंगे और उन चीज़ों को देखकर दोबारा देख लेंगे। मिसाल के तौर पे आपको किसी कंट्री का जो है वो कैपिटल देखना है, आपने Google पे देखा, उसके बाद आप भूल गए क्योंकि आपको पता है जब चाहूँगा Google खोलूँगा दोबारा देख लूँगा, लेकिन ये आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं थी। तो जो सबसे बड़ी लिमिटेशन थी इस study की वो ये थी कि ऐसी चीज़ों को एनालाइज किया गया था जो कि ट्रिविया से रिलेटेड थी। इसके बाद जो दूसरा पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें है वो है पर्सनलाइज्ड लर्निंग का। देखें, जो भी पर्सनलाइज्ड लर्निंग होती है, यानी कि मिसाल के तौर पे कोई चीज़ ऐसी है जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर मैं कोई एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ और उससे रिलेटेड कोई चीज़ मैं जो है वो Google पे सर्च करके उसको स्टडी कर रहा हूँ, तो मैं वो नहीं भूलूँगा क्योंकि वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और वो मेरी एक पर्सनलाइज्ड किस्म की लर्निंग है जो मैं चाहता हूँ अपने फ्यूचर के लिए और उसको मैं बहुत ख़ास समझता हूँ। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है इस study से रिलेटेड। उसके बाद इन्होंने बात की है डिक्लेरेटिव नॉलेज की। देखिए, हम में से कोई भी नहीं चाहता कि किसी ऐसे डॉक्टर के पास जाए कि जब हम जाके उसको अपनी बीमारी बताएं तो वो कंप्यूटर खोल के Google पे सर्च करे कि ये कौन से सिम्टम्स हैं और इसमें क्या-क्या हो सकता है और उसमें जो है क्योर क्या होगा, कौन सी दवाई देनी है। क्योंकि ऐसी बहुत सारी नॉलेज होती है जो हम सबको याद रखना ज़रूरी होती है। यानी कि कोई डॉक्टर है तो उसमें बेशुमार नॉलेज ऐसी है, कोई लॉयर है, बेशुमार नॉलेज ऐसी है कि याद रखना ज़रूरी है। उसके अलावा अगर आप कंप्यूटर स्टडीज़ ले लें, कोई ऐसा प्रोग्रामर है कि वो हर चीज़ थोड़ी सर्च करता फिरता है, उसको बहुत सारी चीज़ें याद रखनी पड़ती हैं, इसी तरह डॉक्टर है, इसी तरह लॉयर है, तो हर फील्ड में जो इस तरह की डिक्लेरेटिव नॉलेज होती है वो इंसान को बेशुमार तौर पर याद रखनी पड़ती है। ज़रूरी नहीं है कि वो हर चीज़ को सर्च करे और उसको पसंद भी नहीं किया जाता। इसके बाद जो बात यहाँ इन्होंने की है कि वो एक्चुअली के टेक्नोलॉजी जो है वो हेल्प करती है हमें किस तरीके से। मिसाल के तौर पे आपको बहुत सारे नंबर्स हैं, डेट्स हैं, इस तरह की चीज़ें हैं, कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, वो आपको याद रखने में टेक्नोलॉजी मदद करती है। उसके अलावा जो है आप टेक्नोलॉजी की मदद से उसको स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं, उसको कंसाइज कर सकते हैं, उसकी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, मॉडल्स बना सकते हैं, बेशुमार चीज़ें। तो टेक्नोलॉजी जो है वो ये प्रूव होता है कि हमें ख़ास तौर पे मदद करती है कि हम आसानी से पढ़ सकें और आगे बढ़ सकें। अच्छा, अब इसमें जो लास्ट पॉइंट है वो इसमें बताया गया है कि हमें क्या करना चाहिए। देखिए, इसमें ये बताया गया है कि इस स्टडी में हमने कि जो टीचर्स हैं ख़ास तौर पे और जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये चाहिए कि टीचर्स उनको एफिशिएंटली जो है चीज़ों को एक्सप्लेन करें और बच्चों को चाहिए कि जो एफिशिएंट वे है उस तरीके से उससे ग्रैब करें और अपनी जो सलाहियत है वो उल्टे सीधे कामों में ना लगाएं। मैं आसान लफ्ज़ों में बता रहा हूँ ताकि जो है वो टेक्नोलॉजी का सही फ़ायदा उठा सकें। तो ये जो स्टडी है ये कहीं से ये प्रूफ नहीं करती कि जो है टेक्नोलॉजी जो है वो हमें नुकसान पहुंचाती है या उससे हम सही से जो है वो पढ़ाई नहीं कर सकते, बल्कि हम इन तमाम पॉइंट्स को अगर सामने रखें तो ये प्रूफ होता है कि टेक्नोलॉजी हमें मदद करती है पढ़ाई में अगर हम उसका सही इस्तेमाल करें तो। तो इस स्टडी को हमने जो देखा, ख़ासतौर पे जो इसके मेन पॉइंट्स थे, उसके बाद ये हम फैसला कर सकते हैं कि Google जो है वो बिल्कुल भी आपकी memory को डेड नहीं करता, बल्कि आपको मदद करता है आपकी memory में भी और आपकी पढ़ाई में भी, आपकी सलाहियत में भी। बस उसका इस्तेमाल सही होना चाहिए, ये तो आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ। तो हम सबको चाहिए कि चाहे वो Google हो या उसके अलावा कोई और टेक्नोलॉजी हो, उसका पॉजिटिव इस्तेमाल करें और उस उससे जो है अपनी सलाहियतों को बढ़ाने की कोशिश करें, बनिस्बत इसके कि गलत कामों में लगें और अपने आप को भी, अपने माशरे को भी और अपने घर वालों को भी जो है उनका नाम बदनाम करें। तो इन चीज़ों से बचिएगा। आपका दोस्त सफ़ी, अस्सलाम वालेकुम।